क्या सबस्क्राइब करें देर और भाय का बातावरा नहीं बना दुनिया के हर देशों mij जहां इजराइल के दुस्मन के रूप में आतंगवादी थे उस कंट्रिव में जा करके उस आतंगवादी को मारते है इंग्लेंड, फिलिस्तिनी में साथ को मारा, लंदन में जाकर के मारा, अमेरिका ने लाधन को मारा, युद का महुल नहीं बना, राज़ीती नहीं भी, जस्त नहीं मनाए गए, क्या हुआ, आप जिसको दस साल पहले, खुद पाथिस्तान में जाकर के छोड़ के आये हैं, आपकी उकात क्यों नहीं होती है, उसको जाकर क्यों हमार देनी, यह हैंसियत आपके भी तर्थी नहीं है, किस ने रोका आप, क्यों नहीं गया, जाएए ना, सैनिक के कारों में भी राज़निती, हमारा सैनिक हमेशा जिम्मेदारी के साथ, भारत को दुनिया में गरवान नहीं हो, और भारत के विचारों के साथ, भारत की संस्कृति के साथ, राज़निती, कस, कतई इस्तमाल देश हित में, इनसानियत और मानप्ता के हित में नहीं होनी है, अभी तक इस देश की सरकार ने इस बात की जानकारी दही दिया, कि सारे 300 क्विंटल बारूद कहां से आए, सारे 300 क्विंटल बारूद बाहर से इत्वाए नहीं, किसने लाए, किसने पहुंजाया, या सवाल जानना चाहता है दुनिया तो फिर आप बताते क्यों, कौन है वो आंत्रिक समुक्त, दूसरी बात, 1300 क्यों मीटर कनवाई, 1300, 1300 क्यों मीटर कनवाई में कहीं भी सारे 3 क्विंटल भड़ा हुआ, आडी एक्स एक वेक्तिन शलता गया, और कहीं भी कनवाई पर चांस नहीं, कि इसका जबाब आप नहीं है, तीसरा, 180 गारी के बीच, पांचमी गारी ही, बुलेट पूर नहीं है, ये पीछे से आकर, उस प्रैबर को कैसे करना है, साथमा, दो दिन पूर, जब, एरक्राप्ट से सियार्पी अपको भेजने की बाक्षित थी, तो फिर, बाइरोट क्यों है, आठमा, जब अमिर्का ने नौ दिन पहले ही, हमले की बाक कही थी, तो फिर, हमारा इंट्रिजेंस कहा था, क्या इंट्रिजेंस पर खरवाई है, क्या आप समझ होता हुआ, क्या चूप, जो फिर सरकार ने उसकी जिम्मेदारी लिए, चोल मचाई सोर, हर कामों को, डल के, और ये जो केंडल गेंग लोग थे, क्या कौन है केंडल के, या तो किसी ने किसी संगता, यानि तो किसी ने किसी संस्ता, उनमार, भारत नफरट, गर और भाय के बाकावरन में, कभी काम मही करता है, आज जिस तरह के माहूल है, सीधा है, इसका असर मिडिल क्लास के गरीब, फैमिली पर कितना बुड़ा पड़ेगा, आप जिस तरीके से इस माहूल को, दुनिया आज बोई जुद नहीं जाते है, और लगातार, हम सिर्फ बाकावरन पैदा करें, और आतंक वादियों, को मारने में हम बिलकुल, जो मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है, और आतंक का इंसानियत का और मानुफ्ता का दुश्मन है, वो अराम से बैठा रहा जाए, तो इस्राइल और अमिर्का से सिखिए ना, तुनिया को जीटिए, ना?